नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका affairscloud में। तो दोस्तों, DRDO ने इस हफ्ते में पांच परीक्षणों को अंजाम दिया है, जिसमें से पहला टेस्ट था V L S R SAM missile का। और V L S R SAM vertical launch surface to air missile system है, जिसे खासकर नेवी के लिए बनाया गया है। और ये V L S R SAM missile Barak one missile system को रिप्लेस करेगा। और इस V L S R SAM से नेवी के युद्धपोतों और एयरक्राफ्ट कैरियर्स में लगाया जाएगा, ताकि नेवी के युद्धपोत और एयरक्राफ्ट कैरियर्स किसी भी दुश्मन मिसाइल का शिकार न बन पाएँ। वहीं आज DRDO ने एक और मिसाइल का सफल परीक्षण किया है, जिसे मैं इस वीडियो के अंत में बताऊंगा। वहीं दूसरा परीक्षण DRDO ने ब्रह्मोस के एयर वर्जन का किया है और तीसरा टेस्ट क्यू आर सैम या फिर Pinaka quick response surface to air missile system का स्टैंडर्ड रेंज का परीक्षण किया है। वहीं DRDO ने एक चौथा परीक्षण भी किया है, जिसका खुलासा अभी तक DRDO ने नहीं किया है। लेकिन आज जिस मिसाइल का परीक्षण DRDO ने किया है, यह मिसाइल दुश्मन के टैंकों को ध्वस्त करने में बहुत ही कारगर मिसाइल है और इस मिसाइल को हेलीकॉप्टर से भी लॉन्च किया जा सकता है। इतना ही नहीं बल्कि इस मिसाइल को कंधे पर भी रखकर लॉन्चर से दुश्मन के टैंकों पर दागा जा सकता है। और एक बार यह मिसाइल लॉन्च हो गई तो फिर टैंक चाहे जो तरकीबें कर लें, इस मिसाइल से बच नहीं पाएंगे और ये सीधा जाकर दुश्मन के टैंकों को हिट करेगी और उस टैंक के पल भर में हजारों टुकड़े हो जाएंगे। दरअसल दोस्तों, DRDO और भारतीय वायुसेना ने मिलकर 11 दिसंबर 2021 को पोखरण रेंज में स्वदेशी रूप से डिजाइन और विकसित helicopter launch stand off anti tank missile S A N T यानी कि sant missile का सफल परीक्षण किया है। और DRDO के मुताबिक मिसाइल का परीक्षण सभी मायनों में सफल रहा है। और बताया जा रहा है कि stand off anti tank missile यानी कि sant अपने सभी मिशन उद्देश्यों को पूरा करने में सफल रही है, जिसमें release mechanism, advance guided system, tracking algorithm, एकीकृत सॉफ्टवेयर के साथ सभी एवियोनिक्स से संतोषजनक ढंग से प्रदर्शन भी किया है। और भारतीय रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन द्वारा विकसित यह मिसाइल एक अत्याधुनिक एम एम डब्ल्यू यानी कि मीडियम मल्टीवेट तकनीक से लैस है, जो सुरक्षित दूरी से दुश्मन के पसीने छुड़ाने में भी सक्षम है। और यह मिसाइल 10 किलोमीटर तक की सीमा में लक्ष्य को नष्ट करने की काबिलियत रखती है। यह मिसाइल अत्याधुनिक सीकर से लैस है, जो सुरक्षित दूरी से सटीक निशाना लगाने में भी सक्षम है। और यह मिसाइल 10 किलोमीटर दूर बैठे टारगेट को भी भेदने में सक्षम है। और इस मिसाइल के सफल परीक्षण से वायुसेना की मारक क्षमता काफ़ी हद तक बढ़ेगी और इसे रक्षा क्षेत्र में आत्मनिर्भरता की दिशा में महत्वपूर्ण सफलता माना जा रहा है। और रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह और DRDO के अध्यक्ष डॉक्टर जी सतीश रेड्डी ने मिसाइल के सफल परीक्षण के लिए बधाई दी है। अब आपका क्या कहना है DRDO के sant missile परीक्षण के बारे में? कमेंट में ज़रूर बताएं। लाइक शेयर सब्सक्राइब करके घंटी वाले बटन को ज़रूर प्रेस करें ताकि कोई भी वीडियो छूटे नहीं, सभी वीडियो आप तक पहुंचे। धन्यवाद।